हेलो फ्रेंद्स पल्लवीस किचिन में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे एक यम्मी सी चाट रेसिपी जो आप बस दो मिनिट में असानी से बना कर तयार कर सकते हैं तो चलिए रेसिपी की शुरुवात करते हैं यहां हमने लिए हैं 10 से 12 बेबी आलू यह आलू हमने बॉयल कर लिए हैं अगर आपको यह छोटे साइस के आलू नहीं मिलते हैं तो आप नॉर्मल आलू के छोटे पीसे कट करके उन्हें भी यूज कर सकते हैं इसके बाद हमने लिया है बारिक कटा हुआ एक प्याज आधा कटोरी हमने लिये हैं नाइलोन सेव उसके बाद लिया है थोड़ा सा फ्रेश दनिया मसालो में एक छोटा चमच काला नमक एक छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर और एक छोड़ा चम्मच जीरा पाउडर इसके बाद हरी चटनी इस चटनी को बनाने की रेसिपी अल्रेडी मेरे चानल पे है आप चाहे तो उससे देख सकते है इसके बाद लिए है इमली की चटनी इस चटनी को बनाने की विदी भी मैंने अपने चानल पे अलरडी शेयर की है आप चाहे तो उसे देख सकते हैं और साथ ही में हमने लिया है दही अब सबसे पहले ये आलू हम पील कर लेंगे तो ये आलू अब पील हो गए है और अब हम चाट बनाना शुरू करते हैं चाट बनाते समय सबसे पहले हम प्लेट में ग्रीन चटनी डालेंगे और उसे अच्छी तरीके से फैला लेंगे ताकि चाट के बेस में भी टेस्ट रहे और वो एंड में फीकी ना लगे इसके बाद जाएंगे बॉइल्ड आलू आलूओं के उपर हम डालेंगे इमली की चटनी इसके बाद जाएगा थोड़ा दही हाँ हम थोड़ा जादा दही डालेंगे ताकि टेस्ट उसका और निखर के आए इसके उपर से डालेंगे प्याज उसके बाद थोड़ा सा काला नमक थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा जीरा पाउडर इसके बाद फिर से थोड़ी सी ग्रीन चटनी थोड़ी सी इमलिकी चटनी थोड़ा सा दही उपर से सेव और साथ ही में फ्रेश धनिया तो ये इजी वीजी चार्ट रसीपी बनके तयार है टेस्ट में एकदम स्वादिश्ट ये चार्ट आप किसी भी ओकेजन पे जटपट बिना किसी प्री प्रेपरेशन के बना सकते हैं तो ये चार्ट बना के देखिए और मुझे कमेंट करके जरूर बताईए कि आपको ये चार्ट कैसी लगी जाने से पहले मेरे चार्ट को सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट मुझे जरूर दे मैं मिलूंगी नेक्स प्रेशी पी के साथ तब तक के लिए बाबाई